ये कहानी है चांदनी चौक में रहने वाले अक्षय कुमार यानी लाल केदारनाथ चाट की दुकान चलाते हैं। केदारनाथ की चार बहनें हैं और उसे चिंता है उनकी शादी की और शादी में देने वाले दहेज की। मेरी मम्मी कहती हैं कि जिंदगी गोलगप्पे जैसी होती है, पेट भले भर जाए पर मन नहीं भरता। आप सोचेंगे कि लाल सिंह चड्ढा लाल सिंह चड्ढा का डायलॉग रक्षाबंधन रक्षाबंधन के रिव्यू में कैसे, तो लाल सिंह चड्ढा में जहां आमिर ट्रेन में गोलगप्पे खाते हैं तो वही रक्षाबंधन में अक्षय चांदनी चौक में गोलगप्पे बेचते हैं। तो कैसे हैं अक्षय के ये गोलगप्पे? ये कहानी है चांदनी चौक में रहने वाले अक्षय कुमार यानी लाल केदारनाथ चाट की दुकान चलाते हैं। केदारनाथ की चार बहनें हैं और उसे चिंता है उनकी शादी की और शादी में देने वाले दहेज की। इन शादियों के लिए केदारनाथ क्या क्या करता है, इसी कहानी को आनंद राय ने बड़े सिंपल तरीके से दिखाया है। कहानी इतनी सिंपल है कि आपको लगेगा ये तो बहुत बार सुनी है, लेकिन इसे जिस तरह से कहा गया है वो दिल को छू लेता है और आंखों में आंसू छोड़ जाता है। अक्षय कुमार ने कमाल का काम किया है। शुरू में आपको लगता है कि वो ओवरएक्टिंग कर रहे हैं, लेकिन फिर पता चलता है कि ये किरदार ही ऐसा है। अक्षय आपकी आंखों से आंसू निकाल देते हैं। अक्षय की बहनों के किरदार में सादिया खतीब सादिया खतीब, सहजमीन कौर सहजमीन कौर, दीपिका खन्ना दीपिका खन्ना, स्मृति श्रीकांत स्मृति श्रीकांत ने कमाल का काम किया है। भाई और बहनों के बीच का बॉन्ड जबरदस्त है। आपको अपने भाई बहनों की याद और उनके साथ बिताए पलों की याद जरूर आएगी। भूमि पेडनेकर के पास चुनौती थी अक्षय एंड सिस्टर्स के बीच खुद को साबित करने की, लेकिन भूमि ने हमेशा की तरह दिखा दिया कि क्यों वो शानदार एक रेस हैं। ये फिल्म इंटरटेनिंग तरीके से एक मजबूत मैसेज देती है। भले ये मैसेज पुराना है, लेकिन शायद सब तक ये अब नहीं पहुंचा है और इस फिल्म के जरिए पहुंचना चाहिए। फिल्म देखकर जब आप बाहर निकलते हैं तो कुछ लेकर आते हैं, एक मैसेज और साथ में अक्षय एंड सिस्टर्स के चेहरे जो आपकी आंखों के आगे घूमते रहेंगे। आनंद राय कमाल के कहानीकार हैं। फैमिली फिल्में बनाने के वो एक एक्सपर्ट हैं, ये बात फिर साबित हुई। इस फिल्म को you certificate मिला है और इसे आप फैमिली के साथ बड़े आराम से देख सकते हैं। हिमांशु शर्मा और कनिका ढिल्लों ने फिल्म को कमाल तरीके से लिखा है। डायलॉग आपको खूब हंसाते हैं और एंटरटेन करते हैं। फिल्म का म्यूजिक भी अच्छा है और फिल्म की पेस पर फिट बैठता है। फिल्म एक घंटा पचास मिनट की है और बहुत तेजी से बिना बेकार का ज्ञान दिए आगे बढ़ती है और ये एक बड़ा मास्टर स्ट्रोक है। छोटी होने की वजह से ये फिल्म बिल्कुल बोरिंग नहीं लगती और इसके शोज भी ज्यादा चलाए जा सकते हैं। अगर एक साफ सुथरी इंटरटेनिंग फिल्म देखना चाहते हैं तो जरूर देखें रक्षाबंधन।